Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 10 February 2022 थर्सडे यानी कि गुरुवार के दैनिक राशिफल के बारे में। ये एक बहुत ही सामान्य ज्योतिषीय विश्लेषण होता है और आपकी सुविधा के लिए यह राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। क्या उपाय करना होगा जिससे दिन की सकारात्मकता बनी रहे, वो आपको हर बार की तरह वीडियो के अंत में मिल जाएगा। राशिफल की शुरुआत से पहले एक बार पंचांग पर नजर डाल लेते हैं। 10 February 2022 का पंचांग इस तरह से है। तिथि है नवमी, नक्षत्र रहेगा रोहिणी, योग है इंद्र, कर्ण है कौलव और वार रहेगा गुरुवार और शुक्ल पक्ष चल रहा है। सूर्योदय सेवन फोर ए एम और सूर्य अस्त सिक्स एट पी एम। चंद्रमा वृषभ राशि में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा रोहिणी और सूर्य देवता मकर राशि में रहेंगे और उनका नक्षत्र रहेगा धनिष्ठा। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। पहले कुछ शुभ मुहूर्तों की बात करेंगे। ब्रह्म मुहूर्त 5:21 AM से लेकर 6:12 AM तक। अभिजीत मुहूर्त जो बहुत ही शुभ समय होता है 12:14 PM से लेकर 12:58 PM तक। और अमृत काल ये भी बहुत अच्छा समय होता है 11:55 PM से लेकर 1:43 AM तक, यानी कि अगले दिन के 1:43 AM तक। अब कुछ अशुभ समयों की बात कर लेते हैं, अशुभ मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। राहु काल 1:59 PM 3:22 PM तक और गुलिक काल इसका समय रहेगा 9:50 AM से लेकर 11:13 AM तक। ये दोनों थोड़े अशुभ समय होते हैं, इसमें कुछ नया स्टार्ट करने से बचें। और यदि आज यानी कि 10 तारीख को इन समयों में आपको यात्रा करनी हो तो महामृत्युंजय का जाप करके या फिर काली चालीसा का जाप करके ही, पाठ करके ही आप घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। अब राशिफल की शुरुआत करेंगे मेष राशि के साथ। मेष राशि के जातकों से यही कहूँगा कि दिन तो आपका ठीक ठाक है, दिन की शुरुआत में काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, काफ़ी सारे काम आपको करने पड़ेंगे, मल्टी टास्किंग करनी पड़ेगी, लेकिन हर चीज़ आप बहुत अच्छे से संभाल लेंगे। डिटर्मिनेशन का लेवल, कमिटमेंट का लेवल बहुत अच्छा दिख रहा है। लेकिन थोड़ा सा अपने आप से कनेक्ट होने की कोशिश कीजिए।
स्पेशली दिन के मध्य भाग में और दिन के अंतिम भाग में मुझे ऐसा दिख रहा है कि इतना कुछ चल रहा है इस समय आपके लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स या कोई और प्रॉब्लम या कुछ और इशू चल रहे हैं, उन सब के कारण इतनी कन्फ्यूजन हो गई है कि आपका अपने आप से कनेक्ट थोड़ा सा कम हो गया है। हम भौतिक जीवन में इतना खोए रहते हैं कि अपने आप को भूल जाते हैं। तो आज का दिन दोबारा अपने टच में आने के लिए बहुत अच्छा है। आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा अकेले बिताइए, मेडिटेट कीजिए। मेडिटेट भी नहीं करना चाहते तो बस अकेले टाइम स्पेंड कीजिए और अपने ख्यालों पर थोड़ा और विचार कीजिए। जो भी आइडियाज़ आते हैं मन में उस पर थोड़ा विचार कीजिए, आपको अच्छा लगेगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अच्छा दिख रहा है। आज भाग्य का साथ मिलेगा। बड़ी फर्म में काम करते हैं, बड़ी कंपनी में काम करते हैं तो अपने सीनियर्स के सामने, अपने मैनेजर्स के सामने आपको अच्छा परफॉर्म करने का मौका मिल सकता है, उनकी गुड बुक्स में आने का मौका मिल सकता है। दिन अच्छा दिख रहा है आज का। एजुकेशन संबंधित या फिर गारमेंट्स से जुड़ा कुछ भी आपका जॉब है तो दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि यदि कोई नुकसान हुआ है रिसेंटली पिछले तीन चार दिनों में, एक हफ्ते में, तो उसको भूल जाइए, भूल के आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि या तो कोई नुकसान हुआ है या कोई डील, कोई ऑर्डर हाथ से निकल गया है, उसको आपने बहुत अपने हृदय से लगा लिया है और उसके कारण आगे भी नहीं बढ़ पा रहे। इस पे थोड़ा आपको काम करना पड़ेगा। लिक्विड्स से जुड़ा कुछ भी आपका बिजनेस है जहाँ पे लिक्विड्स का इस्तेमाल होता है या आप लिक्विड्स सेल करते हैं, तो आज का दिन आपके लिए फिर भी लाभकारी दिख रहा है। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज का दिन इवैल्यूएशन का है कि कहाँ जा रहा है आपका रिलेशनशिप, इसका फ्यूचर क्या है, आने वाले छः महीनों में आप रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या देखते हैं, इसके ऊपर थोड़ा सोच विचार कीजिए। और उन लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है जिनका रिसेंटली ब्रेकअप हो गया था। आज भाग्य एक मौका आपको दे सकता है यदि आप दोनों के ही हृदय में ऐसी चीज़ है कि हाँ भाई ठीक है, बुरा समय था तो उस समय ब्रेकअप हो गया, दोबारा साथ में आना चाहते हैं, तो उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। थोड़ा सा आपकी साइड से प्रयास रहेंगे तो चीज़ें दोबारा पहले जैसी, यानी कि पैचअप आपका हो सकता है। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि एक तो आप थोड़ा टाइम कम दे रहे हैं अपने लाइफ पार्टनर को, उनको थोड़ा टाइम दीजिए और थोड़े रिलायबल बनिए। ऐसा दिख रहा है कि जो आपके लाइफ पार्टनर है वो कभी-कभी अपने आप को बहुत अकेला पाते हैं, वो आपसे बातें शेयर नहीं कर पाते। क्या प्रॉब्लम है कि वो आपसे अपने मन की बात नहीं कह पा रहे, इस पे थोड़ा काम कीजिए, देखिए कि कैसे इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है। आज क्रिएटिव रहेंगे, एनर्जी बहुत अच्छी रहेगी। गवर्नमेंट से संबंधित किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिव न्यूज़ कोई ला सकता है, अच्छा दिन है। सेहत की बात करें तो कफ रोग तंग करेंगे और वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम भी तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां घर आज भी स्ट्रांग है। आप यदि बिजनेस करते हैं स्पेशली तो अपनी थोड़ी मार्केटिंग पे यदि आज ध्यान देंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। लकी नंबर है आपका फोर, लकी कलर है आपका केसरी यानी कि सेफ्रॉन और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। आज का दिन मिला जुला सा दिख रहा है। सुबह का समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, सब कुछ अपने सामान्य रूप से आगे बढ़ेगा, चीज़ें फ्लो में आगे बढ़ेंगी, पॉजिटिव माहौल रहेगा। दिन का मध्य भाग थोड़ा सा आपके लिए चिंताजनक हो सकता है, कोई बुरी न्यूज़ आ सकती है। साथ ही में मिला जुला दिन इसलिए मैंने कहा कि एक कोई बुरी न्यूज़ भी आएगी और कोई अच्छी न्यूज़ भी आ सकती है। कोई काम बहुत समय से अटक रहा था वो आज पूरा हो सकता है, लेकिन ऐसा दिख रहा है कहीं ना कहीं से कुछ बुरी न्यूज़ आज आपके लिए आ सकती है, तैयार रहिएगा। मैं भगवान से यही आशा करता हूँ, यही उनसे अनुरोध करता हूँ कि आपके साथ कुछ भी बुरा ना हो, लेकिन कुंडली बता रही है। और दिन के अंतिम भाग में आपका गुस्सा बहुत ज़्यादा रहेगा और ऐसा गुस्सा रह सकता है। वैसे वृषभ राशि के जातक ज़्यादा गुस्से वाले होते नहीं हैं, बहुत स्थिर इनकी पर्सनैलिटी होती है। सबसे स्थिर यदि कोई बारह राशियों में से होते हैं तो मेरे हिसाब से वृषभ राशि वाले होते हैं, लकी भी होते हैं और स्थिर भी होते हैं। लेकिन आज दिख रहा है कि थोड़ा अपने गुस्से पे शायद दिन के अंतिम भाग में काबू ना पा पाएँ और उसके कारण आपका अपने किसी नज़दीकी के साथ थोड़ा झगड़ा भी हो जाए, तो ये गुस्सा थोड़ा आपके लिए हानिकारक हो सकता है। आज अपने गुस्से पे आपको कंट्रोल करना है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अत्यंत शुभकारी है, बहुत अच्छा दिन है। आपका पैसे से संबंधित कुछ काम अटक रहा था वो पूरा हो सकता है। ओवरऑल भी बहुत पॉजिटिव दिन दिख रहा है आज करियर के हिसाब से। ज्वेलरी से जुड़ा या फिर कॉस्मेटिक्स से जुड़ा कुछ भी आप जॉब करते हैं, फैशन इंडस्ट्री में जॉब करते हैं, बहुत अच्छा दिन है आज का। बिजनेस के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा, थोड़ा अपने खर्चों को कम करने के बारे में आज सोचिए। ऐसा दिख रहा है कि आपके खर्चे पिछले कुछ दिनों से बढ़ गए हैं। जितना आप सेव करेंगे एक तरह से आपका प्रॉफिट है। देखिए जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए जितने खर्चे कम होंगे एक तरह से वो आप आपकी सेविंग्स ही हो जाएगी, एक तरह से आपका प्रॉफिट ही हो जाएगा। तो अपने खर्चों पे कंट्रोल कीजिए, वरना ये खर्चे आगे जाके आपको बहुत महंगे पड़ने वाले हैं। मेटल से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं या फिर आ, कंस्ट्रक्शन से जुड़ा कुछ भी आपका बिजनेस है तो आज का दिन अच्छा रहेगा। लव लाइफ पे चलते हैं। एक तो बहुत सेंसिटिव रहेंगे आज आप अपने पार्टनर को लेकर। हो सकता है कि वो आपको ज़्यादा ध्यान नहीं दे दे रहे हों या फिर आप दोनों के बीच में जो एक केमिस्ट्री थी वो पहले जैसी नहीं रही हो, तो इसको लेकर आज थोड़े सेंसिटिव रहेंगे। मुझे ये लगता है कि आपको एक ओपन हार्ट से, एकदम खुले विचारों के साथ उनके पास जाना चाहिए और उनसे आज थोड़ी बातचीत करनी चाहिए और जो भी आपके मन में है, जो आप दबा के बैठे हुए हैं, अपने पार्टनर से कन्वे कीजिए और एक डिस्कशन, पॉजिटिव डिस्कशन आज करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन आज का अच्छा दिख रहा है, अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे, एक दूसरे को समझेंगे और उन लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन है जिनकी रिसेंटली ही शादी हुई है। मैच्योरिटी की तरफ आज से आपका वैवाहिक जीवन, नया वैवाहिक जीवन बढ़ता हुआ दिख रहा है। अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ा पेशेंस आज दिखाना पड़ेगा, जल्दबाजी में कुछ मत कीजिएगा। हो सकता है आज कोई काम आपका डिले हो जाए, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि आने वाले समय में वो हो जाएगा, तो उसके कारण अपना आपको आपा नहीं खोना है, अपना ध्यान नहीं भटकाना है। सेहत के हिसाब से आंखों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी और साथ ही में आपको एंजाइटी की प्रॉब्लम भी थोड़ी हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान बहुत स्ट्रांग है। कानूनी संबंधित कोई काम अटक रहा था उसके रिलेटेड कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। लकी नंबर है आपका फोर, लकी कलर है आपका पिंक और भाग्य प्रतिशत है सिक्सटी फाइव परसेंट। अब चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक है। लोगों की आपसे क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, आज इस पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, अपनी जिम्मेदारियों पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ऐसा दिख रहा है कि हो सकता है जानबूझ के नहीं, लेकिन आप बाकी कामों में इतने व्यस्त हैं कि आप भूल ही गए हैं कि आपकी और भी कई जिम्मेदारियां हैं। आप कोई भाई भी हैं किसी के, आप किसी के बेटे हैं, किसी की बेटी हैं, किसी के दोस्त हैं, किसी के चाचा हैं, किसी के ताया हैं, किसी के कुछ हैं। क्या आप अपने बाकी भौतिक जो आपकी जीवन है, जहाँ पे आपने पैसा कमाना है, काम करना है, उनके चक्रों में कहीं आप अपने रिलेशंस को तो नहीं भूल गए? आज इस बात पर आपको गौर करना है, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि लोग, लोगों की आपसे एक्सपेक्टेशंस है, लोग चाहते हैं कि आप उनके साथ समय व्यतीत करें, उनकी तरफ थोड़ा और ध्यान केंद्रित करें, लेकिन आप ऐसा नहीं कर पा रहे। अपने कर्तव्यों का, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी का आज आपको थोड़ा मुआयना करना पड़ेगा, थोड़ा उनको एनालाइज करना पड़ेगा कि क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी पर्सनल लाइफ में है। <clears throat> आज हो सकता है किसी धार्मिक क्षेत्र में आपको जाने का मौका मिले या किसी मंदिर में आपको जाने का मौका मिले, किसी भी धार्मिक स्थल पर जो भी आपका आस्था का केंद्र है वहाँ पर जाने का आपको मौका मिल सकता है। ऐसा होता है तो ज़रूर जाइएगा। दिन का अंतिम भाग आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत स्टेबल रहेंगे, बहुत बैलेंस्ड रहेंगे। करियर में चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अच्छा है। थोड़े अपने विचारों और अपने बोली पर थोड़ा कंट्रोल रखिएगा। मजाक मजाक में कही हुई बात भी आज थोड़ा विकृत रूप ले सकती है। स्पेशली ऑपोजिट जेंडर के साथ किया हुआ मजाक आज आपको भारी पड़ सकता है, तो इस चीज़ पे आपको काफ़ी ध्यान देना है। यदि आप एग्रीकल्चर से जुड़ा या एनिमल प्रोडक्ट से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं, आज का दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से बहुत अच्छा एक मौका आज आपको मिलता हुआ दिख रहा है। यदि आपकी कुंडली में बहुत अच्छी कोई दशा चल रही है जिसमें राजयोग बना हुआ है, तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आज कोई बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है। और रिसेंटली कोई लॉस हुआ था उसकी भरपाई भी आज होती हुई दिख रही है। अच्छा दिन है आज। टेक्नोलॉजी से जुड़ा या फिर एंटरटेनमेंट से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं बहुत अच्छा दिन रहेगा आज। हर तरफ खुशियों का माहौल रहेगा, पॉजिटिव रहेंगे आप, आपके पार्टनर आपकी इच्छाओं को पूरी करेंगे, आपकी संवेदनाओं को समझेंगे और जैसी आप चाहते थे एक perfect, near to perfect love life जैसी आप चाहते थे, आज का दिन एटलीस्ट वैसे ही व्यतीत करते हुए दिख रहे हैं। वैवाहिक जीवन में ये कहूँगा कि कहीं आपका ध्यान तो नहीं भटक रहा, कहीं लॉयल्टी की कमी तो नहीं रह रही, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि शायद इस समय मन थोड़ा विचलित है, इच्छाओं पर थोड़ा कंट्रोल नहीं है। थोड़ा अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल करेंगे तो अच्छा रहेगा, वरना आगे जाकर कहीं ना कहीं तो सच सामने आ ही जाएगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है, नॉर्मल सा दिन है। आज एक छोटा गोल सेट कीजिए, बड़ा गोल नहीं, आज के लिए कोई गोल सेट कीजिए और उसको पूरा कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा और अपने ऊपर विश्वास आपका बढ़ेगा। सेहत के हिसाब से नसों से संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है, पैरों में काफ़ी दर्द रहेगा और जो जोड़ जोड़ हैं, शरीर के जोड़ होते हैं, उसमें भी आपको जोड़ों में काफ़ी दर्द रह सकता है आज। सर्वाष्टक के हिसाब से पांचवा स्थान आज बहुत स्ट्रांग है। यदि आपके बच्चे किसी चीज़ को एक्सपेक्ट कर रहे थे, किसी गुड न्यूज़ को एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो आज उनको उस संबंधित, उससे संबंधित कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। लकी नंबर है आपका three. Lucky colour है आपका व्हाइट और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। आज का दिन थोड़ा सा नेगेटिव साइड पे ज़्यादा दिख रहा है। दिन की शुरुआत में ही थोड़े फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे, थोड़े एग्रेसिव रहेंगे, गुस्सा आएगा आपको, अपनी ही गलती के कारण दूसरों पर रिएक्ट करेंगे। गलती आपकी होगी लेकिन उसका जिम्मेदार किसी को और को ठहराएंगे, इसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। थोड़े फ्रस्ट्रेटेड रहेंगे आज दिन की शुरुआत में। दिन का मध्य भाग भी थोड़ा सा आपके लिए नेगेटिव जाता हुआ दिख रहा है आज का। कुछ चीज़ें डिले होंगी, लेकिन यदि आपने आपकी प्रिपरेशन ओवरऑल सही है तो आपका कोई काम बन भी सकता है आज। तो मिला जुला सा दिन दिख रहा है, लेकिन कुछ डिले भी होगा आपका काम, जिसके कारण थोड़ी फ्रस्ट्रेशन में और इजाफा होगा। सुबह ही फ्रस्ट्रेशन के साथ होगी, दिन में थोड़ी और बढ़ेगी। और ऐसा दिख रहा है कि जैसे जैसे ये दिन आगे बढ़ता रहेगा, ये फ्रस्ट्रेशन एग्रेशन की तरफ बढ़ती रहेगी और दिन के अंतिम भाग में आपका गुस्सा किसी पर फूट सकता है। तो थोड़ा अपना फ्रस्ट्रेशन को काबू पा लीजिएगा, वरना पा लीजिएगा, वरना ये जो फ्रस्ट्रेशन है ये बहुत गलत तरीके से किसी पे फूट पड़ेगी और आपके संबंधों में भी दरार आ सकती है। धैर्य रखिएगा आज के दिन। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, आज का दिन अच्छा है। आज हारमोनियस एटीट्यूड रहेगा सबका, जहाँ पे भी आप काम करते हैं बहुत अच्छी मनःस्थिति रहेगी सबकी और एक दूसरे के प्रति काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। आपको आज किसी को गाइड करने का मौका भी मिल सकता है यदि आप सीनियर पोजीशन पे हैं या नहीं भी हैं। हो सकता है आपका कलीग आपके पास आए कि भाई मेरे को ये प्रॉब्लम हो रही है बता दो, तो ज़रूर उनकी हेल्प कीजिएगा, उससे आपका ही मान सम्मान और बढ़ेगा। यदि आप एग्रीकल्चर से जुड़ा या फिर ट्रांसपोर्ट से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं या फिर अकाउंट्स से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं तो लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से कोई चीज़ ऐसी थी जो आपको बहुत कंफ्यूज कर रही थी, भ्रम में डाल रही थी, अनश्योर चीज़ें, इन सब चीज़ों से आज आप निकलते हुए दिख रहे हैं। आज का दिन काफ़ी अच्छा दिख रहा है आपके लिए बिजनेस के हिसाब से। <clears throat> घर को सजाने संवारने के सामान से रिलेटेड, इंटीरियर से रिलेटेड, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से रिलेटेड कुछ भी आपका बिजनेस है तो आज का दिन अच्छा है। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में आना चाहते हैं आज का दिन अच्छा है। एक नई अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ सकती है, चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकती हैं। थोड़ा क्रिएटिव होइएगा और यदि आपको लगता है कि हाँ आज मौका है, सब कुछ आपके फेवर में ही यदि आपको दिखता है तो फिर उसको टालिएगा मत, क्योंकि आज का दिन अच्छा है एक्शन लेने के लिए। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए भी दिन अच्छा है। थोड़ी क्रिएटिविटी लाइए अपने बीच में, वरना रिलेशनशिप स्टैग्नेट हो जाता है, थम जाता है। वैवाहिक जीवन आज का बहुत अच्छा दिख रहा है। एक पूर्णता का भाव रहेगा आप दोनों के अंदर। वैवाहिक जीवन का बहुत अच्छा आनंद उठा पाएंगे।
बाकी भौतिक चीज़ों से हटकर भी आज एक बहुत अच्छा कनेक्शन आप दोनों के बीच में रह सकता है। बाकी चीज़ों पे आज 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 आपका ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं रहेगा। एक दूसरे के प्रति बहुत प्यार का माहौल, बहुत केयर केयर सही शब्द होगा, एक केयरिंग एटीट्यूड रहेगा अपने लाइफ पार्टनर के प्रति, आपकी तरफ से भी उनकी तरफ से भी। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, आज आपको गाइडेंस मिल सकती है। किसी भी चीज़ को लेकर आपको प्रॉब्लम फेस हो रही थी आ, तो कहीं ना कहीं से आज आपको गाइडेंस मिलती हुई दिख रही है। सेहत के हिसाब से डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स बहुत तंग करेंगे और यदि आपको पेट संबंधित प्रॉब्लम रिसेंटली बहुत ज़्यादा रह रही है तो एक बार चिकित्सक को दिखा लीजिएगा, वरना थोड़ी प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान बहुत स्ट्रांग है। गाड़ी पर थोड़ा खर्चा हो सकता है आज, और यदि नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो उससे संबंधित भी आज कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है आपका ऑरेंज और भाग्य प्रतिशत है 65%। चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। इंडिविजुअलिटी दिखाने का दिन है, किसी को फॉलो मत कीजिए। आज अपना रास्ता आपको खुद चुनना पड़ेगा। लीडर बनिए आज, और ऐसे मौके भी आपको मिलेंगे लीडर बन के उभरने के। वैसे भी सिंह राशि के जातक एक बॉर्न लीडर होते हैं, तो आज आपको मौका भी मिल सकता है अपनी लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का। अच्छा दिन दिख रहा है आज का। अपनी खुशियाँ, अपने गम किसी से शेयर करना सीखिए। ऐसा दिख रहा है कि रिसेंटली जो भी भाव आपके मन में चल रहे हैं ढंग से एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, शेयर नहीं कर पा रहे, इस पर थोड़ा काम कीजिए तो आपको अच्छा लगेगा। जो भी द्वंद्व चल रहा है आपके मन में, जो भी प्रॉब्लम्स चल रही है, बहुत हद तक उससे आप निकल पाएंगे और लाइट फील करेंगे। दिन का अंतिम भाग बहुत अच्छा है। अंतिम भाग में भाग्य का साथ मिलेगा, कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है, पॉजिटिविटी रहेगी दिन के अंतिम भाग में आपके पर्सनल लाइफ में। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, किसी बहुत बड़ी कंपनी में काम करते हैं, तो आपके अच्छे काम को आज प्रशंसा मिल सकती है। आपका कमिटमेंट का लेवल बहुत अच्छा रहेगा आज और रिसेंटली भी रहे रहा होगा। इसके कारण आप अपने मैनेजर्स की, अपनी सीनियर मैनेजमेंट की गुड बुक्स में भी आज आ सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से थोड़ा और नॉलेज गेन करिए अपने बिजनेस के बारे में, स्पेशली यदि बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा या फिर नया नया बिजनेस स्टार्ट किया है तो और इन्फॉर्मेशन गैदर कीजिए और जानने समझने की कोशिश कीजिए अपने बिजनेस को। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आज थोड़ा इमोशनली ज़्यादा आप एक्टिव रहेंगे, इमोशनली बहुत सेंसिटिव रहेंगे।
यदि आपके पार्टनर ने कोई मजाक भी कर दिया, क्या आपके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाए, उन्होंने कुछ बोला था कि हाँ ये करेंगे और वो नहीं कर पाए, छोटी सी चीज़ हो भले, उसको लेकर भी आप बहुत इमोशनल हो जाएंगे। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो थोड़ा डिले दिख रहा है मेरे को, क्योंकि आज शायद आप इमोशनली स्टेबल रिलेशनशिप को लेकर नहीं रहेंगे। थोड़ा अपने इमोशंस पे काबू रख के ही आगे बढ़िएगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यदि चीज़ें थोड़ी बिगड़ गई हैं रिसेंटली तो थोड़ा इनिशिएटिव आप लीजिए, अपना अहम नीचे करके अपने लाइफ पार्टनर से बात करने की कोशिश कीजिए। बहुत ज़्यादा संभावना है कि चीज़ें सुलझ जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा नेगेटिव दिन दिख रहा है, बहुत स्ट्रेस्ड रहेंगे। आपको लगेगा हर कोई आपको अपनी उंगलियों पर नचाना चाहता है, स्पेशली आपके घर वाले, जिसके कारण आज अपने आप को थोड़ा सा स्ट्रेस्ड महसूस करेंगे। सेहत के हिसाब से वात रोग तंग करेंगे, बॉडी में पेन रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से तीसरा स्थान बहुत स्ट्रांग है। काफ़ी साहसी रहेंगे और साहसपूर्ण निर्णय आज आप ले पाएंगे। लकी नंबर है सिक्स, लकी कलर है आपका लाइट ब्लू और भाग्य प्रतिशत है एट्टी परसेंट। चलते हैं वर्गो यानी कि कन्या राशि की तरफ। दिन आज का अच्छा दिख रहा है, कुछ नई शुरुआत करना चाहते हैं उसके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अपने आप चीज़ें आपके फेवर में जाएंगी और जो भी आप नया शुरुआत करना चाहते हैं, नई बिगिनिंग करना चाहते हैं, वो चीज़ अपने आप होती जाएगी, चीज़ें अपने आप फ्लो में बढ़ेंगी। अच्छा दिन दिख रहा है। अपनी बुद्धिमत्ता का भी बहुत अच्छा प्रयोग कर पाएंगे। चीज़ों को समझने की, नया कुछ सीखने का भी आप आज बहुत प्रयास करेंगे। ओवरऑल दिन पॉजिटिव दिख रहा है। दिन के अंतिम भाग में थोड़ी अपनी इच्छाओं पर काबू पा लेंगे, अपने डिज़ायर्स पे काबू पा लेंगे, अपने सेंसेस पे यदि काबू पा लेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि थोड़ा सा आपका नियंत्रण खो सकता है अपने ऊपर से, उसके कारण कुछ गलत भी आपके द्वारा किया जा सकता है। धैर्य रखिएगा दिन के अंतिम भाग में। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, कुछ चीज़ें यदि बिगड़ रही थी रिसेंटली, कुछ चीज़ें अटक रही थी, वो सारे काम आज बनते हुए दिख रहे हैं। दिन पॉजिटिव है, लोगों का साथ आपको मिलेगा, बहुत अच्छा दिन है आज का। फैशन इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी आप काम करते हैं तो आज का दिन अच्छा है। यदि मीडिया से जुड़ा भी कुछ काम करते हैं तो भी दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन ठीक ठाक है। जिन्होंने रिसेंटली बिजनेस स्टार्ट किया है, थोड़ा और एक्सपीरियंस गेन करने की कोशिश कीजिए। आज अपने बिजनेस के बारे में और जानने की कोशिश कीजिए और स्किल्स एक्वायर कीजिए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि इन सभी चीज़ों की अभी आपके पास कमी है।
नॉर्मल सा दिन है आज बिजनेस के लिए। लव लाइफ पे चलते हैं। और जो लोग रिलेशनशिप में हैं आज का दिन अच्छा है। छोटी छोटी चीज़ों में यदि आप खुशियाँ ढूंढेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ज़्यादा बड़े प्लान्स आज मत बनाइए। एक दूसरे के साथ जितना टाइम स्पेंड करेंगे पॉजिटिव टाइम, और छोटी छोटी चीज़ों पर यदि आज आपका फोकस रहेगा तो आज का दिन अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से ऐसा दिख रहा है कि पैसों को लेकर रिसेंटली आप दोनों के बीच में थोड़ी प्रॉब्लम हुई थी, तो थोड़ा इस बारे में आज आप और बातचीत कीजिए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि अभी भी वो टॉपिक ख़त्म नहीं हुआ है और वो जो अनकही बात है वो आप दोनों के बीच में ही प्रॉब्लम्स ला रही है। तो जो भी बचा हुआ इशू है उसको आज डिस्कस करके ख़त्म कर दीजिए और उसको यहीं पे विदा कर दीजिए, वरना आगे जाके भी वो आपके आपको तंग करता रहेगा। स्टूडेंट्स अपने आप को थोड़ा आज तन्हा फील करेंगे, अकेला पाएंगे। उनको ऐसा लगेगा कि कोई उनका साथ नहीं देता, कोई उनको समझता नहीं है। स्पेशली उनके साथ ज़्यादा होगा जो घर से दूर रहकर पढ़ाई करते हैं। होम सिकनेस की फीलिंग भी आज आपको आ सकती है। सेहत के हिसाब से यदि आपका लाइफस्टाइल पिछले कुछ दिनों से थोड़ा ख़राब हो चुका है तो उसके कारण आज आपका सेहत, आपकी सेहत थोड़ी बिगड़ सकती है और साथ ही में लोअर बैक में भी प्रॉब्लम रह सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से धन भाव बहुत स्ट्रांग है, तो कहीं ना कहीं से अचानक पैसा आ सकता है। लकी नंबर है वन, लकी कलर है आपका येलो और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। आप चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला राशि की तरफ। दिन अच्छा दिख रहा है आज। कई रुकावटें आपकी दूर हो सकती हैं, कई विघ्न आपके दूर हो सकते हैं, कुछ काम अटके ही जा रहे थे उनके संबंध में कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। लेकिन आपकी निर्णय लेने की क्षमता का भी टेस्ट हो सकता है। यदि आज कोई निर्णय लेना है बहुत सोच समझ कर आपको लेना है। जल्दबाजी में, ईगो में, किसी को देखा देखी कोई भी निर्णय मत लीजिएगा, आगे जाकर महंगा पड़ेगा। ऐसा दिख रहा है कि पर्सनल लाइफ में कुछ द्वंद्व चल रहा है, कुछ प्रॉब्लम चल रही है, जिसका इफेक्ट आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी भी इस समय हो रहा है। वो जो भी है उसको थोड़ा सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, वरना आपकी हर चीज़ पर उसका इफेक्ट पड़ेगा और आपका जो भी परफॉर्मेंस है, भले ही वो बिजनेस में हो, जॉब में हो, सोशल लाइफ में हो, वो थोड़ा कम हो जाएगा। इस पर थोड़ा काम कीजिएगा। करियर पे चलते हैं जो लोग जॉब करते हैं, स्पेशली यदि आज जो उनके लिए कहूँगा जो लोग गवर्नमेंट जॉब करते हैं, थोड़ा आपको टॉलरेंट होना पड़ेगा। हो सकता है कुछ लोग जानबूझकर आपको पोक करें, आपको तंग करें, आपसे रिएक्शन लेने की कोशिश करें। जो लोग बाकी जो नॉन गवर्नमेंट जॉब करते हैं उनके लिए भी यही है, लेकिन स्पेशली गवर्नमेंट जॉब जो करते हैं उनके लिए ये स्पेशली कहूँगा कि लोग आपसे रिएक्शन निकालने की कोशिश करेंगे, चाहेंगे कि आप कुछ उल्टा सीधा बोलें किसी के लिए या कुछ गलत तरह से रिएक्ट करें जिसका वो फ़ायदा उठा पाए। तो थोड़ा इन चीज़ों से आपको संभल के रहना है।
बिजनेस के हिसाब से आज का दिन नॉर्मल सा दिख रहा है, कुछ ज़्यादा होगा नहीं आज, नॉर्मल सा दिन जाएगा। आप जाएंगे अपने बिजनेस पे और शाम को वापस आ जाएंगे, कुछ बहुत ज़्यादा हलचल नहीं दिख रही, कुछ भी ज़्यादा अलग नहीं दिख रहा, नॉर्मल सा दिन व्यतीत होगा आपके बिजनेस में। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, ऐसा दिख रहा है कि ईगो, अहम आज बहुत रहेगा। पिछले कुछ दिनों से भी आपके अंदर ईगो आ गया है। मटेरियलिस्टिक चीज़ें बहुत परेशान कर रही हैं अब आपके रिलेशनशिप में। जब रिलेशनशिप की शुरुआत हुई थी तो सिर्फ प्यार था, फिर आगे बढ़ते गए तो पैसा या एक्सपेक्टेशन आई, भौतिक सुख सुविधाएं आई। अब जब उनके बारे में डिस्कशन होता है तो लड़ाइयाँ होती हैं। तो यही चीज़ आज भी आप दोनों के बीच में दिख रही है। ईगो, पैसे को लेकर प्रॉब्लम्स, ये थोड़ी आज तंग करेंगी। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि अपने लाइफ पार्टनर का को आज अप्रिशिएट कीजिए। दोनों ही की तरफ से बहुत कुछ एक दूसरे के लिए किया जाता है और समय समय पर उसको थोड़ा अप्रिशिएट कर लेना चाहिए, जिससे वैवाहिक जीवन और अच्छी तरह से और स्टेबिलिटी के साथ बीते। स्टूडेंट्स आज थोड़े परेशान रहेंगे, एक गिल्ट की भावना, एक ग्लानि की भावना उनके अंदर रहेगी। हो सकता है रिसेंटली कोई अच्छा मौका निकल गया हो लाइफ से, या फिर पुरानी बातों को याद करेंगे कि उस टाइम मैंने वो कोर्स कर लिया होता तो आज मैं और किसी अच्छे कॉलेज में पढ़ रहा होता। तो ये सारी बातें आज आपको थोड़ा तंग करेंगी। सेहत के हिसाब से एंग्जाइटी की प्रॉब्लम और नसों से संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग है। यदि आप बाहर से संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो आज आपको अचानक से लाभ हो सकता है, लेकिन दवाइयों पे भी घर में थोड़ा खर्चा हो सकता है। लकी नंबर है आपका फोर, लकी कलर है आपका ग्रीन और भाग्य प्रतिशत है 75%। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की तरफ। दिन अच्छा दिख रहा है आज आपका। बुद्धिमत्ता का बहुत अच्छा प्रयोग कर पाएंगे, काफ़ी क्लियर थिंकिंग रहेगी आपकी। ईश्वर की कृपा भी आज आपके ऊपर रहेगी। कहीं ना कहीं से जो आपका काम अटक रहा था उसके संबंध में आपको हेल्प मिल सकती है, अचानक से कहीं से हेल्प आ जाएगी। अच्छा दिन दिख रहा है आपका। और यदि आप किसी सिचुएशन में अपने आप को फंसा पाते हैं तो किसी नज़दीकी से, किसी ऐसे इंसान से उसकी हेल्प खुद भी यदि आप मांगेंगे तो, तो भी आपको आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा। दिन का अंतिम भाग आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। कहीं ना कहीं से कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज़ ज़रूर आएगी। ओवरऑल आपका दिन आज अच्छा दिख रहा है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, अपनी स्किल्स पर बहुत भरोसा रहेगा आज, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रहेगा और ये कॉन्फिडेंस आज आपको नए मुकाम छूने में मदद कर सकता है।
सही समय का सदुपयोग कीजिएगा। यदि कोई भी ऐसी अपॉर्चुनिटी आती है आपके कार्य क्षेत्र में जहाँ पर आपको अपने आप को एक्सप्रेस करने का, अपने स्किल्स को दिखाने का मौका मिलता है, ये मौका मिलता है कि आप दिखा पाएँ कि हाँ आपके अंदर कुछ अलग है, तो उस मौके को आज अपने हाथों से जाने मत दीजिएगा। बिजनेस के हिसाब से आज थोड़ा कंफ्यूज रहेंगे और आपको आज ये फीलिंग आएगी कि आपके जो, आपका जो स्किल सेट है, आपकी जो नॉलेज है, वो भी थोड़ी कम पड़ रही है अपने बिजनेस के संबंध में। तो यही कहूँगा कि यदि आपको ऐसा लगता है, ऐसा लग रहा है, तो अपनी नॉलेज को अपग्रेड कीजिए। जो मार्केट में ट्रेंड चल रहा है, जो चीज़ें बदली हैं, उनके हिसाब से थोड़ा आपको भी बदलना पड़ेगा। लव लाइफ के हिसाब से आज काफ़ी कुछ एक साथ करना चाहेंगे। आप चाहेंगे कि आपका जो करियर है, बाकी सारी चीज़ें हैं, सोशल लाइफ है, उसमें भी टाइम दे पाएँ और अपने पार्टनर को भी टाइम दे पाएँ। लेकिन यही चीज़ शायद उनको खटक जाएगी। उनको ये लगेगा कि आप, आपके लिए कोई डिफरेंस नहीं है बाकी चीज़ों में और उनमें। तो इस चीज़ें थोड़ा आपको संभल के रहना है। बाकी चीज़ों को अलग रखिए, आप अपने पार्टनर को आज अलग से टाइम ज़रूर दीजिएगा। वैवाहिक जीवन में यही कहूँगा कि जो भी बोले उसको दो बार तोले, यानी कि बहुत सोच समझ के आज आपको बात करनी है, कोई भी बहुत सोच समझ कर, क्योंकि कुछ भी आपने ऐसा कह दिया जो या तो स्पष्ट नहीं होगा या आपके लाइफ पार्टनर को उसका मतलब ढंग से नहीं समझ आएगा, तो वो चीज़ बहुत बड़ी बन सकती है। तो जो भी बोलें पहले तोलें। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा दिख रहा है, कॉन्फिडेंस आएगा वापस, यदि पिछले कुछ दिनों में हट गया था तो, कम हो गया था तो अच्छा दिन दिख रहा है, अपने ऊपर काफ़ी विश्वास रहेगा। सेहत आज की ठीक दिख रही है, अच्छी दिख रही है, कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं दिख रही। सर्वाष्टक के हिसाब से ग्यारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग है। आपको अपने भाई, बड़े भाई या बड़े बहन का साथ मिल सकता है। जैसा मैंने शुरू में बताया कि आपको किसी से हेल्प मिल सकती है, तो हो सकता है आपके बड़े भाई, आपके बड़े बहन से ही आपको किसी तरह की आज सहायता मिल जाए। और शुभ अंक है आपका दो यानी कि टू, लकी कलर है ब्लैक और भाग्य प्रतिशत है एटी फाइव परसेंट। चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि की तरफ। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक दिख रहा है। कुछ नयापन लाने की कोशिश कर रहे थे बहुत दिनों से अपनी लाइफ में, वो आज ला पाएंगे। कुछ चेंज लाने की कोशिश कर रहे थे वो ला पाएंगे। काफ़ी क्रिएटिव रहेंगे आप आज, आपका थिंकिंग, आपका थॉट प्रोसेस बहुत क्रिएटिव रहेगा। और यात्रा भी आज आपको करनी पड़ सकती है जो बहुत हद तक आपके लिए अच्छी ही होगी, शुभकारी होगी, कुछ शुभ समाचार ही आपको देके जाएगी। थोड़ा अपनी थिंकिंग को दिन के अंतिम भाग में क्लियर रखिएगा, नेगेटिविटी से दूर रखिएगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि यदि दिन के अंतिम भाग में नेगेटिव चीज़ां चीज़ें आपने सोचना शुरू कर दी एक बार, तो वो एक चक्रव्यूह सा हो जाएगा और उसी में आप फंस जाएंगे और पूरी रात आप वही सोचते रहेंगे, वही नेगेटिव थॉट्स आपके मन में आते रहेंगे। तो दिन के अंतिम भाग में नेगेटिव चीज़ों से, नेगेटिव थॉट्स से, नेगेटिव लोगों से जितना दूर रह सकते हैं उतना दूर रहिए। करियर पर चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं कंपटीशन का लेवल बहुत हाई रहेगा और थोड़े वाद विवाद भी हो सकते हैं। आप यदि ऐसा कोई काम करते हैं जहाँ पे टारगेट बेस्ड काम होता है, आपको टारगेट मिला होता है भाई इतना तो आज सेल करनी है, इतनी कोल्ड कॉलिंग आज करनी है, तो दिन थोड़ा सा आपके लिए तनावपूर्ण दिख रहा है। जैसे मैंने बताया मार्केटिंग या सेल्स से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो दिन तो लाभकारी रहेगा, मतलब कि आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा, लेकिन कंपटीशन का लेवल बहुत हाई रहेगा, वाद विवाद भी हो सकते हैं। बिजनेस के हिसाब से दिन ठीक ठाक है। बिजनेस को थोड़ा एनालाइज कीजिए आज आज एक घंटा अलग से निकालिए। यदि पार्टनरशिप में काम करते हैं तो सारे पार्टनर्स को बुलाइए, अकेले ही काम करते हैं तो अकेले आधा घंटा एक घंटा एनालाइज कीजिए कि कहाँ पे और हम सुधर सकते हैं और सुधार ला सकते हैं अपने बिजनेस में आने वाले एक महीने में। लव लाइफ पे चलते हैं। थोड़ा और टाइम देने की ज़रूरत है आपको अपने रिलेशनशिप में, थोड़ा और इमोशनल इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। अभी ऐसा लग रहा है कि हाँ रिलेशनशिप स्टार्ट हो गया है, अब एक जैसे क्या कहते हैं उसको पायलट मोड पे चले गई है आपका रिलेशनशिप, हाँ भाई चल रहा है सब कुछ अपने आप। नहीं, थोड़ा सा आपको और इमोशंस ऐड करने पड़ेंगे अपने रिलेशनशिप में, तभी चीज़ें और आगे बढ़ पाएंगी। थोड़ा आज धैर्य भी दिखाइएगा अपने पार्टनर के प्रति। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यही कहूँगा, थोड़ा सपोर्ट और कीजिए अपने लाइफ पार्टनर को। ऐसा दिख रहा है कि वो उनको आपका सपोर्ट चाहिए, लेकिन या तो आप समझ नहीं पा रहे या कुछ और बात है, आप उनको ढंग से सपोर्ट नहीं कर पा रहे कई चीज़ों में। इस चीज़ पे थोड़ा आपको काम करना पड़ेगा। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, लेकिन थोड़ा साहसी रहना पड़ेगा। सेहत के हिसाब से लिवर संबंधित आपको कोई दिक्कत है तो थोड़ी परेशानी बढ़ती हुई दिख रही है आज। सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान बहुत स्ट्रांग है। ईगो, अहम के कारण आज थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका येलो और भाग्य प्रतिशत है 75%। चलते हैं मकर यानी कि कैप्रिकॉन। बहुत अच्छा दिन है। पैसे के हिसाब से कह लीजिए, भौतिक सुखों के हिसाब से कह लीजिए, हर तरह से आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। स्पेशली दिन के शुरुआती भाग में ही कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। पैसों से संबंधित कोई डील अटक रही थी, कोई कहीं पे आपका पैसा अटक रहा था, उसके संबंध में पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। नवामसा में बहुत अच्छा धनयोग आज बन रहा है, तो पैसा आज आता हुआ दिख रहा है। थोड़े रिलैक्स रहिएगा, जल्दबाजी मत कीजिएगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि अचानक से कुछ इम्पल्सिव डिसीजन भी आप ले सकते हैं जो आपके विपरीत जा सकता है, आपके विरुद्ध जा सकता है। तो थोड़ा रिलैक्स होके पूरा दिन व्यतीत कीजिएगा, ज़्यादा इम्पल्सिव मत रहिएगा। ऐसा दिख रहा है कि दिन के अंतिम भाग में काफ़ी स्पिरिचुअल फील करेंगे, स्पिरिचुअलिटी की तरफ ध्यान जाएगा। अपने जो भी आप पूजा पद्धति या जिस भी धर्म के अनुयायी हैं, जैसे भी आप पूजा करते हैं, जो भी आपके इष्ट हैं उनकी तरफ आपका बहुत ध्यान जाएगा दिन के अंतिम भाग में। और थोड़े फिलोसॉफिकल से हो जाएंगे, लोगों की हेल्प करने के बारे में सोचेंगे, सोचेंगे कि कैसे किसी की हेल्प आप कर सकते हैं आने वाले दिनों में। करियर के हिसाब से थोड़ा बच के रहिएगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि रिसेंटली आपके खिलाफ कुछ हो रहा है और आज भी हो सकता है। ऑफिस पॉलिटिक्स का शिकार आप बन सकते हैं। आपके साथ जो काम करते हैं, जिन पे आप विश्वास करते हैं, हो सकता है वही आपके पीठ पीछे आपके साथ विश्वासघात कर रहे हों। थोड़ा सतर्क रहिएगा आज। बिजनेस के हिसाब से दिन ठीक ठाक है, ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा आज, वरना प्रॉब्लम हो सकती है। नॉर्मल सा दिन दिख रहा है। यदि आप एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा या फिर लिक्विड्स से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से दिन अच्छा है, अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी रहेगी, compassionate, passionate, romantic time spend कर पाएंगे अपने पार्टनर के साथ और अच्छा दिन रहेगा, कंटेंट रहेंगे, सेटिस्फाइड रहेंगे। वैवाहिक जीवन के हिसाब से ज़्यादा जजमेंटल ना बने आज अपने लाइफ पार्टनर के प्रति। यदि उनसे कुछ गलती हो गई है तो पहले ही जजमेंट फॉर्म ना कर लें, हाँ भाई ये तो ऐसे ही हैं, ये तो चाहते होंगे ऐसा करना। जजमेंट्स यदि आज आपने अपने लाइफ पार्टनर के प्रति फॉर्म करी तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। स्टूडेंट्स के हिसाब से आज आप काफ़ी थका थका अपने आप को महसूस करेंगे, जिसके कारण आप ज़्यादा अपनी स्टडी में ध्यान नहीं लगा पाएंगे। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स काफ़ी तंग करेंगे आपको और साथ ही में रक्त संबंधित विकार भी तंग करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान आपका बहुत स्ट्रांग है। कार्य क्षेत्र से कोई अच्छी न्यूज़ अचानक से आ सकती है। लकी नंबर है आपका सिक्स, लकी कलर है आपका ब्लू और भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट। अब चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि की तरफ। अपनी लाइफ के हर एस्पेक्ट पे आज ध्यान दीजिएगा। ऐसा दिख रहा है कि कोई एक दो चीज़ें हैं आपकी लाइफ की, सिर्फ उन्हीं पे आपका सारा ध्यान इस समय जा रहा है। पैसा हो सकता है, करियर हो सकता है, लेकिन आज पूरे लाइफ के हर एस्पेक्ट पे ध्यान देने की कोशिश कीजिएगा। देखिएगा कि कहीं पे क्या छूट रहा है, क्या कमी आ रही है। कहीं आप पैसे के चक्कर में अपनी हेल्थ को तो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे, या अपने फैमिली मेंबर्स के साथ बिताने वाले टाइम को तो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहे, इस चीज़ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा पेशेंट रहिएगा, थोड़ा धैर्य रखिएगा। मुझे दिख रहा है कि कुछ काम आप बहुत बड़ा कर रहे हैं लेकिन उसके रिजल्ट थोड़े डिले हो रहे हैं। ऐसा दिख रहा है कि आने वाले समय में उसके अच्छे रिजल्ट आपको मिल सकते हैं। दिन दिन के अंतिम भाग में कोई अच्छी न्यूज़ आती हुई दिख रही है। आपकी एनर्जी बहुत हाई रहेगी दिन के अंतिम भाग में और कोई भौतिक सुख का आपको लाभ हो सकता है दिन के अंतिम भाग में। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है। यदि रिसेंटली बहुत अच्छा प्रयास, बहुत अच्छी मेहनत, बहुत अच्छे एफर्ट्स डाल रहे थे कार्य क्षेत्र में तो उसका रिकग्निशन हो सकता है आज और उसके लिए आपको मान सम्मान की प्राप्ति हो सकती है। मैरिज से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं, मैरिज इंडस्ट्री भी आज के समय में बहुत बड़ी इंडस्ट्री हो चुकी है, उससे संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से कोई काम रुक रहा था बहुत समय से, आज उसके संबंध में अच्छी न्यूज़ आ सकती है। कहीं से अचानक से पैसा आ सकता है, रुका हुआ पैसा आ सकता है। अच्छा दिन दिख रहा है। ह्यूमन रिसोर्स से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो दिन अच्छा है। लव लाइफ पे चलते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, थोड़ा अपने पार्टनर को फॉरगिव करना यानी कि माफ़ करने की कोशिश करिए और ये प्रयास कीजिए कि छोटी-छोटी बातों पर रिएक्ट ना करें। ऐसा दिख रहा है कि रिसेंटली क्या हो रहा है, आप छोटी-छोटी बातों पर रिएक्ट कर रहे हैं, फिर लड़ाइयाँ होती हैं, झगड़े होते हैं, कंपेटिबिलिटी इश्यूज होते हैं। तो जितना फॉरगिविंग बनेंगे, जितना एक्सेप्ट करना सीख लेंगे तो दिन आपका उतना अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से थोड़ा अपने लाइफ पार्टनर को सुनने की कोशिश कीजिए। ऐसा लग रहा है कि आप सुन नहीं रहे उनको, वो आपको कुछ कहना चाहते हैं, आप हमेशा काम का बहाना लगा देते हैं या किसी और चीज़ का बहाना लगा देते हैं। थोड़ी उनकी बातों को आज सुनने का प्रयास कीजिए। स्टूडेंट से ये कहूँगा कि अपने भोलेपन का आज किसी को फ़ायदा मत उठाने दीजिएगा, वरना प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसा दिख रहा है कि आप किसी पे अत्यंत भरोसा कर कर कुछ गलत निर्णय ले सकते हैं। सेहत के हिसाब से एंजाइटी डिसऑर्डर्स, नसों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से नाइन्थ हाउस बहुत स्ट्रांग है, तो भाग्य का साथ आज आपको बहुत मिलेगा। लकी नंबर है आपका टू, लकी कलर है आपका ब्राइट येलो और भाग्य प्रतिशत है एटी फाइव परसेंट। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन राशि की तरफ। यात्रा के योग बन रहे हैं आज, अचानक से यात्रा करनी पड़ सकती है, जिसके कारण थोड़ा शेड्यूल बिगड़ेगा, लेकिन आपके लिए यात्रा अच्छी रहेगी, पॉजिटिव रहेगी। सिर्फ अपने काम से काम रखें, ज़्यादा लोगों की बातों में, लोगों के ऊपर या कोई आपके साथ गलत व्यवहार कर रहा है, आपको बुरा भला कह रहा है, आपका अच्छा नहीं चाह रहा, या कुछ भी जो आपके कंट्रोल से बाहर है, उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस मत कीजिएगा, अपने काम से काम रखिएगा।
गवर्नमेंट से संबंधित आपका कुछ काम अटक रहा था तो वो पूरा हो सकता है। कोई कानूनी काम अटक रहा था, चीज़ें आज आगे बढ़ सकती हैं। तो दिन आपके लिए ओवरऑल पॉजिटिव ही मुझे दिख रहा है। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं दिन अच्छा है। जो लोग बड़ी कॉर्पोरेट फर्म्स में काम करते हैं, अपनी सीनियर मैनेजमेंट के सामने जाने का मौका मिल सकता है, उनके सामने कोई आपको प्रेजेंटेशन देने का मौका मिल सकता है। यदि ऐसा होता है तो अपने स्किल्स बहुत अच्छी तरह से प्रदर्शित कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि एक पहचान छोड़ जाएं आप अपनी उनके सामने और आगे आपको बढ़ने में हेल्प हो। कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हैं या फिर किसी बड़ी इंडस्ट्री में काम करते हैं तो आज का दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से आज जल्दबाजी मत कीजिएगा। रिसेंटली आपने कुछ नया स्टार्ट किया है ऐसा दिख रहा है। यदि आपने कुछ नया स्टार्ट किया है तो हो सकता है आज एक बार मन में आए कि हाँ बहुत कुछ कर लेते हैं, बहुत कुछ नया ट्राई कर लेते हैं, अरे अभी प्रॉफिट नहीं आ रहा, ये भी कर लेते हैं, वो भी कर लेते हैं। आज ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। चीज़ों को समय से आगे बढ़ने दें। जब प्रॉफिट होना होगा हो जाएगा, लेकिन अभी आप अपने, जैसा मैंने शुरू में बताया था, सिर्फ अपने कर्म पर ध्यान दें। पैसा, शोहरत, नाम सब कुछ आपको आने वाले समय में ज़रूर मिलेगा। लव लाइफ पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, थोड़ा अपने पार्टनर से पैसों की बात कम डिस्कस कीजिए। ऐसा दिख रहा है कि रिसेंटली पैसों की बात ही डिस्कस हो रही है। फाइनेंशियल प्लानिंग क्या होगी, ये क्या होगा, वो क्या होगा। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये इंपॉर्टेंट नहीं होता, लेकिन अभी मत कीजिए। हो सकता है कि ये चीज़ें आगे जाके और बड़ी हो जाएं। वैवाहिक जीवन के हिसाब से थोड़ा अपने पार्टनर को एक्सेप्ट करना शुरू कर दीजिए। ऐसा दिख रहा है कि आप उनसे बहुत सारे चेंजेस एक्सेप्ट कर रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं। आप चाह रहे हैं कि वो बदल जाएं, वो ऐसा करें, वैसा करें। देखिए, सबसे गलत बात होती है ये। हर इंसान का अपना नेचर होता है, किसी को भी बदलने के लिए कहना बहुत गलत चीज़ होती है। यदि आप उनके लाइफ पार्टनर हैं तो उनको एक्सेप्ट कीजिए, उनको बदलने के लिए मत कहिए। यही चीज़ें थोड़ा आप दोनों के बीच में कंपेटेबिलिटी इश्यूज ला रही है। स्टूडेंट्स के लिए यही कहूँगा, एक नयापन लाइए, एक नई स्ट्रेटजी लाइए अपने स्टडी लाइफ में, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से बॉडी में हीट बढ़ जाएगी, लोअर बैक में, बैक में थोड़ी दर्द रहेगी और एसिडिटी की प्रॉब्लम भी आपको तंग कर सकती है। लकी नंबर है आपका फोर। सर्वाष्टक के हिसाब से अष्टम स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो कुछ चीज़ ऐसी है जो अभी आपकी लाइफ में श्योर नहीं है, जिसके बारे में श्योरिटी नहीं है, वो आज आपको थोड़ा तंग कर सकती है, क्योंकि अभी उसके बारे में चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही। आप चाहते हैं कि वो जल्द से जल्द जल्द क्लियर हो जाए, लेकिन अभी उसमें थोड़ा समय और लग रहा है। लकी नंबर है आपका फोर, लकी कलर है आपका केसरी और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी फाइव परसेंट। आज का उपाय आपके लिए यह है कि आपको शिवलिंग का गंगा जल और उसमें थोड़ी गुलाब जल मिश्रित करके आपको शिवलिंग का अभिषेक करना है।
साथ ही में दुर्गा चालीसा और काली चालीसा का एक एक बार पाठ करना है अपनी नित्य पूजा के बाद। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आप सभी से मिलता हूं मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।